Bridges America, सितारों से आगे जहान और भी हैं। मैं हूं आपकी होस्ट अमीना। खुश आमदीद नाजरीन, आज के Bridges America के इस नए एपिसोड में आपका बहुत बहुत खैर मकदम है। तो आज हम बात करेंगे जो इस वक्त पूरी चर्चा हो रही है जिसकी, और वो है evm, electronic voting machine, और उसके बमुकाबिल दूसरी जो चर्चा हो रही है वो ये कि electronic voting machine तो नहीं होनी चाहिए, बल्कि वीवीपैट होनी चाहिए, जो कि है voter verifiable paper audit trail. मतलब ये कि एक तरह से मतलब ये कि एक तरह से कि आपने जो वोट डाला है तो उस सिर्फ वोट डाल के आप घर ना आ जाएं बटन दबा के, और बल्कि उस आपने जो भी बटन दबाया है उसकी आपको रसीद मिलनी चाहिए, ताकि आप देख सकें कि आपने जिसको वोट डाला है वो वोट उसी को गया है। ये बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है जो अब तक नहीं इस्तेमाल किया गया है या बहुत कम इस्तेमाल किया गया है। मगर खैर ये इस वक्त इस पे चर्चा हो रही है, मगर इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड मालूम करना ज़रा ज़रूरी है। तो बैकग्राउंड इसका ये है कि जो कि एक्चुअली जो कि waman meshram साहब, जो कि बहुत बड़े बहुजन नेता हैं, उन्होंने इस बात पर रोशनी डाली थी कि ये जो evm, बैलेट पेपर से evm हुआ, फिर evm से क्या हुआ, तो इनके हिसाब से evm 2000, कांग्रेस ने 2004 से लेके 2014 तक evm का इस्तेमाल किया वोटिंग के लिए, और इनके हिसाब से उसका उन्होंने इस तरह इस्तेमाल किया कि वो 10 साल सत्ता में रहे। ये बात बीजेपी को पता लग गई, और जब बीजेपी ने 10 साल के बाद जब उन्होंने इलेक्शन में कूदे, इलेक्शन के मैदान में, तो उन्होंने कहा कि जी 10 साल आपने किया है, अब 10 साल हमारे हैं। और उन्होंने एक एप्लीकेशन भी सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी सुब्रमण्यम स्वामी साहब ने बीजेपी की तरफ से कि यहाँ पर evm की वोटिंग में गड़बड़ हुई है। तो वो बात को आगे ले जाने के बजाय कांग्रेस और बीजेपी ने आपस में मुआहदा किया, एक एग्रीमेंट हुआ कि ठीक है भाई, 10 साल हमने कर लिए, 10 साल आप कर लें, और उसके बाद देखेंगे। फिर जब मैदान में उतरेंगे तो अपना तकरीबन तकरीबन जैसे कहते हैं अखाड़े में कपड़े उतार के खाली चड्डी पहन के फिर जो लड़ाई होगी वो असल लड़ाई होगी। तो ये बात ये waman meshram साहब कह रहे हैं। मैंने इनका जिक्र डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ। तो जैसा कि मैंने कहा कि दस साल उन्होंने या दस साल उन्होंने, आ, मगर जो एक फ़र्क है दोनों के राज में वो ये कि बीजेपी जब पावर में आई तो उन्होंने कांग्रेस का उधेड़ के रख दिया, उनको बिल्कुल तकरीबन तकरीबन बेकार कर दिया और वो बेचारे राहुल गांधी पर एक ठप्पा लगा दिया पप्पू का, और वो उस ठप्पे को लेके बैठे रहे दस साल क्योंकि उनको ये एग्रीमेंट निभाना था। अब electronic voting machine के बारे में मैं ये बता दूं कि ये voting machines जो हैं ये बाहर बनी थी जापान और जर्मनी वगैरह में, मगर जापान इनको इस्तेमाल नहीं कर सक करता है वोटिंग के लिए। जर्मनी, इंग्लैंड और यूएसए इनको इस्तेमाल नहीं करते हैं। हम यूएसए में रहते हैं, हम आज भी बैलेट पेपर से वोटिंग करते हैं यूएसए में। हाथ से पेंसिल हमें दी जाती है और उससे हम आ, निशान लगाते हैं, जो बबल्स होते हैं उनको हम फिलअप करते हैं कि हमें कौन पसंद है, उसको फिलअप करके और अपने हाथ से वोटिंग पेपर को रैप करके और बैलेट पेपर में, बैलेट बॉक्स में डाला जाता है। हम अमेरिका में और आज भी और दूसरी जगहों पे वो बैलेट पेपर ही इस्तेमाल होता है। evm का कारनामा सुनिए waman meshram की आवाज़ में। 2019 में जब वाराणसी में वोट वोटिंग हुई तो मोदी साहब को 11 लाख वोट मिले, मगर जब evm की काउंटिंग हुई तो उसमें बारह लाख सत्तासी हज़ार वोट थे।
देखो कैसे हो सकता। नरेंद्र मोदी वाराणसी में चुनाव लड़ रहे थे, काउंटिंग हुआ, 11 लाख लोगों ने वोट डाला, मशीन से कितना निकला? बारह लाख सत्यासी हजार। लोगों ने कितना वोट डाला? 11 लाख। वोट कितना मशीन से निकला? बारह लाख सत्यासी हजार। ज्यादा कितना निकला? एक लाख सत्यासी हजार। अरे इतने तेजी से तो मुर्गी अंडा नहीं देती भाई, evm मशीन ने वोट कहां से दिए? हैं? इतने तेजी से मुर्गी अंडा देती है क्या? उतने तेजी से evm ने वोट देने का काम किया।
तो 2014 और 2019 में जब आ, वोटिंग हुई, इलेक्शन हुए, तो काफ़ी ग्लिचेस आई, कुछ प्रॉब्लम थे। लोगों ने कहा कि हम जिस आ, आ, बटन को भी दबाते हैं, ताकि चाहे वो बाइसिकल का निशान हो, चाहे वो धनुष का निशान हो, चाहे वो हाथ का निशान हो, बटन दबाने के बाद जो जो चीज़ खुल के आती है वो है फूल, फूल ही खिलता है। आप समझ गए होंगे मेरा क्या मतलब था। तो लोगों ने इसके बारे में बात की, मगर खैर वो क्योंकि बाकी लोग चुप थे, एक एग्रीमेंट था उसके हिसाब से सब चुप थे, इसलिए कोई बात हुई आगे बढ़ी नहीं। मगर ये ज़रूर हुआ कि evm मशीनें ऐसी ऐसी जगह पे पाई गईं कि जहाँ पर उनको नहीं होना चाहिए था। कभी किसी आम, आ, दुकान के पास पाई गई, कभी किसी विधायक के घर में थी, कभी किसी तांगे वाले के तांगे में थी, कभी ऑटो ऑटो में पाई गई वो मशीनें। तो बड़ी उसके बाद चर्चा हुई, मगर फिर सब चुप थे, सब खामोश थे, क्योंकि सबको पता है कि अंदर से एक एग्रीमेंट हो चुका है। तो अफवाहें जो हैं और जो अंदर बातें हो रही हैं वो ये कि उस ज़माने में इन्होंने अनाउंस किया कि हम तो 300 लेकर के आ रहे हैं। ये 300 का नंबर उनको दिया गया था जिन लोगों ने वोटिंग मशीन को मैनिपुलेट करना था, उन्होंने दिया था। ये अंदर की बात हो रही है। तो ऐसे ऐसे लोग जीते उस इलेक्शन में बीजेपी की तरफ से कि जो जिन्हें 10 दिन पहले पता नहीं था कि वो इलेक्शन में लड़ने वाले हैं, और वो लोग सत्तर अस्सी हज़ार और लाख लाख वोटों से जीत गए। ये मालूम हो रहा था कि नूरा कुश्ती भी नूरा, ये भी नूरा कुश्ती ही की तरह से एक चीज़ है। तो खैर आप इन साहब की एक बात सुनें, ये साहब जो बात कर रहे हैं।
I'm not saying there aren't advantages to electronic voting. Yeah, there are. Accessibility is the main one, and that's really important in low-stakes elections. For small groups, for the little things, sure, go for it. But when the future of nations rests on the result, electronic voting is still a bad idea, and you should still vote against it while you can.
ये यूके से हैं और ये जो बात कह रहे हैं वो ये कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग कभी भी सही और सच्ची वोटिंग हो ही नहीं सकती। ये लोग पागल नहीं हैं, ये इंग्लैंड में और अमेरिका में और जर्मनी में और जापान में कि जो मशीनें बना के बेच रहे हैं लोगों को और ख़ुद अपने आप को उससे अलग रख रहे हैं कि भाई इससे तो वोटिंग सही हो ही नहीं सकती। तो मेरी आप लोगों से एक गुजारिश है वो ये कि उन पर नज़र रखिए जो कहते हैं कि हमने तो evm से ही वोटिंग करानी है। वही लोग हैं, ये वही लोग होंगे जो पिछले दो इलेक्शन में गलत सलत तौर पे जीत करके आए हैं, और ये वही लोग हैं जो निहायती चालाक, मक्कार, अय्यार, बल्कि चोर लग तो ये उन पे नज़र रखिए कि जो कहते हैं कि evm से ही करानी है, क्योंकि और वो भी गलत है, वो वीवीपैट जो है, जो बाकी की पार्टियां कह रही हैं, वो भी गलत है। कोई किसी डॉक्टर ने नहीं कहा कि जी आपको हिंदुस्तान में जो इलेक्शन होगा वो इलेक्ट्रॉनिक ही होगा। हर जो चीज़ जो इलेक्ट्रॉनिक होती है वो मैनिपुलेट हो सकती है, वो बदली जा सकती है, उसमें छेड़छाड़ की जा सकती है।
I'm not saying there aren't advantages to electronic voting. Yeah, there are. Accessibility is the main one, and that's really important. In low-stakes elections, for small groups, for the little things, sure, go for it. But when the future of nations rests on the result, electronic voting is still a bad idea, and you should still vote against it while you can.
और वो लोग जो ये कहते हैं कि भाई अब नया ज़माना आ गया तो हमको नए हिसाब से चलना चाहिए, क्या पुरानी सिस्टम अभी तक लगाया हुआ है, तो उसका जवाब ये है कि पुराने सिस्टम तो चल ही रहे ना, हम उसी तरह खा पी रहे हैं जैसे हम एक हज़ार दस हज़ार साल पहले खाते पीते थे, उसी तरह से चलते हैं। बच्चा भी आज उसी तरह से पैदा होता है जैसा कि पहले हुआ करता था। नौ महीने माँ को पेट में बच्चा रखना पड़ता है, फिर जाकर डिलीवरी होती है। अभी तक ऐसी कोई मशीन आई नहीं है कि जहाँ पर आप एक तरफ बटन दबाएं और दूसरी तरफ से बच्चा नमूदार हो जाए, तो ऐसी कोई चीज़ आई नहीं है। तो जब हम इतनी सारी चीज़ें जो हैं वो पुराने सिस्टम से कर रहे हैं तो बैलेट पेपर में क्या बुराई है? बैलेट पेपर से ही करें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अच्छी बात है। और अगर बात यह है कि भाई वो बूथ कैप्चरिंग हो जाती है तो लोग बिठाएं वहां पर। आखिर प्राइम मिनिस्टर और उनके जो मिनिस्टर हैं उनकी सुरक्षा के लिए भी तो लोग हैं ना, वरना पता नहीं कब तक कैप्चर हो चुके होते अब तक लोग। तो बूथ कैप्चरिंग को बचाएं, उसको उसको होने ना दें। Good day. नाजरीन, आपको हमारा प्रोग्राम अगर पसंद आया हो तो उसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें।